Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम शुरू करेंगे कक्षा-1 हिंदी का पांचवा पाठ, जिसका नाम है मिठाई। तो बहुत सारी मिठाइयाँ आपने खाई होगी, लड्डू, पेड़ा, बर्फ़ी, जलेबी, रबड़ी, गुलाब जामुन, रसमलाई। अब देखते हैं कि कहानी में कौन है जिसका मिठाई खाने का मन है और उसको मिठाई मिलती है या नहीं। लेकिन पाठ को पढ़ने से पहले पिछले पेज पर आप देखेंगे कुछ चित्र आपको दिए हैं। ये एक कहानी है, गिलहरी की कहानी, जो चित्रों के माध्यम से आपको बताई गई है। और उससे भी पहले है एक कविता, मुर्गा बोला कुकड़ू कू। तो पहले कविता पढ़ेंगे, कहानी देखेंगे, उसके बाद हम पाठ को शुरू करेंगे। इकाई 2, जीव जगत। ये खेल गीत है। मुर्गा बोला कुकड़ू कू, चल मेरे भैया रुकता क्यों, कुत्ता भौंके भौं भौं भौं, गाड़ी अटकी पौं पौं पौं, बकरी आई बिल्ली आई, मे मे आई म्याऊं म्याऊं आई, धक्की गाड़ी धौं धौं धौं, चल दी गाड़ी पौं पौं पौं। ठीक है, तो ये गाड़ी है। गाड़ी में कौन कौन है? सबसे पहले है मुर्गा। मुर्गा क्या बोलता है? कुकड़ू कू। फिर कौन है? कुत्ता। कुत्ता क्या करता है? भौं भौं भौं। फिर है बकरी। बकरी क्या करती है? मे मे मे। फिर है बिल्ली। बिल्ली क्या करती है? म्याऊं म्याऊं। तो गाड़ी रुकी हुई है। सबसे पहले मुर्गा कहता है कुकड़ू कू, चल मेरे भैया रुकता क्यों, कि भैया रुके क्यों हुए हो, चलो। फिर कुत्ता बोलता है भौं भौं भौं। बकरी और बिल्ली, बकरी कहती है मे मे, बिल्ली कहती है म्याऊं म्याऊं। गाड़ी फिर धौं धौं करने लगती है और चलने लगती है। तो ये थी कविता। अब आते हैं कहानी पर। चित्र और बातचीत। चित्र देखने हैं और बातचीत करनी है। गिलहरी की कहानी। तो देखो, चित्र में आपको दो गिलहरियां दी है। ये गिलहरियां हैं, दोनों दोस्त हैं। ये गिलहरी का घर है पेड़ के ऊपर, दो पेड़ है, बीच में एक नदी है, नदी आपको दिखाई देगी, और नदी के बीच में है मगरमच्छ। ऊपर दो चिड़िया हैं, उड़ रही हैं। फिर ये एक इल्ली है, इसे हिंदी में बोलते हैं इल्ली, ठीक है।
यहाँ पर दो एकॉर्न के बीज पड़े हैं। ये बीज है किसके? इंग्लिश में बोलते हैं एकॉर्न, हिंदी में बलूत बोलते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं चित्र में। अब ये जो दो गिलहरी दोस्त हैं, इनमें से इस गिलहरी को नदी के इस किनारे से दूसरी तरफ आना है, क्योंकि गिलहरी का घर जो नदी है उसके दूसरे किनारे पर है। लेकिन अगर ये नदी से आएगी तो बीच में बैठा है मगरमच्छ, वो इसको खा जाएगा। तो अब सोचना है कि क्या करें। सब इनको देख रहे हैं। तो ये गिलहरी क्या करती है, इस पेड़ की एक लंबी सी शाखा लेती है। आपने देखा होगा जैसे बरगद का पेड़ है, उसके ऊपर ऐसी शाखाएं लटकी होती है। इसको लेती है और इसके दूसरी तरफ एक एकॉर्न के बीज को बांध लेती है और फिर उसे दूसरी तरफ फेंकती है। दूसरी तरफ जो गिलहरी है वो उसको कैच करती है, पकड़ लेती है। और ये सब होते हुए चिड़िया, इल्ली और मगरमच्छ देख रहा होता है। अब पकड़ने के बाद दोनों गिलहरियाँ पेड़ पर चढ़ती है। ये जो इसको इसने रस्सी की तरह इस्तेमाल किया, तो इसका एक सिरा इस सफ़ेद गिलहरी के पास है और दूसरा उसके दोस्त के पास है। अब ये दोनों पेड़ के ऊपर उसे रस्सी की तरह बांध देती है और बांधने के बाद ये गिलहरी उसकी सहायता से जो नदी है उसे पार कर लेती है, दूसरी तरफ आ जाती है ऐसे लटक कर। ये देखकर चिड़िया बहुत खुश हो जाती है, इल्ली हैरान हो जाती है और जो मगरमच्छ है वो बहुत दुखी हो जाता है। ठीक है, तो ये है कहानी जिसमें गिलहरी ने अपनी होशियारी से नदी को पार किया और वो अपनी दोस्त के पास चली गई। अब हम आते हैं अपने पाठ पर, जिसका नाम था मिठाई। तो पढ़ेंगे और समझेंगे। पहले पढ़ते हैं, एक एक शब्द को बोलना कैसे है वो आप ध्यान से देखेंगे। एक दिन गधे का मन मिठाई खाने का हुआ। तो एक दिन क्या होता है, गधे का मन करता है मिठाई खाने का। देखो ये है गधा, ये अभी सोच रहा है किसके बारे में, मिठाई के बारे में, लड्डुओं के बारे में। और देखो सोचकर ही इसके मुंह में पानी आ गया, क्योंकि बहुत मन कर रहा है कि काश इसके पास मिठाई हो और वो उसे खा ले। गधे ने अपने मित्रों से कुछ मीठा खाने को मांगा। अब गधे ने अपने मित्रों से, अपने दोस्तों से कुछ मीठा खाने को मांगा कि तुम्हारे पास कुछ मीठा हो तो मुझे दे दो। वो मांगता है खाने के लिए। दोस्त कौन कौन है? एक तो गिलहरी है, एक ये चीता है, फिर ये लोमड़ी है, हाथी उसका दोस्त है, भालू है और खरगोश है। ये उसके दोस्त दोस्त हैं। तो गधा कहता है इनसे, अभी कह रहा है कि मुझे कुछ मीठा खाने का मन है, तुम कुछ मीठा दे दो। उनसे वो मीठा माँगता है। भालू ने कहा, शहद खा लो। गधे ने मना कर दिया। अब भालू हम जानते हैं मधुमक्खी के छत्तों से शहद वो खाता है लेकर, तो उसके पास शहद था, शहद भी क्योंकि मीठा होता है, तो वो गधे से कहता है कि ये लो शहद खा लो अगर तुम्हारा मीठा खाने का मन है। लेकिन देखो गधा अभी भी दुखी है, वो मना कर देता है क्योंकि मन तो उसका मिठाई खाने का है। आगे खरगोश ने कहा, गाजर खा लो। गधे ने मना कर दिया। अब खरगोश क्या खाता है? गाजर। गाजर भी मीठी होती है, तो वो गधे को गाजर देता है और कहता है कि ये लो तुम गाजर खा लो। लेकिन गधा देखो और दुखी हो जाता है और वो मना कर देता है। आपका मन अगर मिठाई खाने का है, आपको रसगुल्ला खाना है, जलेबी खानी है, बर्फ़ी खानी है, तो गाजर कहाँ फिर अच्छी लगेगी, क्योंकि गाजर कोई मिठाई नहीं है। फिर चींटे ने कहा, गुड़ खा लो। गधे ने मना कर दिया। अब चींटे के पास गुड़ था, गुड़ भी मीठा होता है, वो उसे गुड़ देता है कि ये लो तुम गुड़ खा लो, लेकिन गधा मना कर देता है। तो ना उसने शहद खाया, ना गाजर खाई और ना ही गुड़ खाया। हाथी ने कहा, गन्ना खा लो। गधे ने मना कर दिया। अब हाथी लेकर आता है गन्ना, हाथी गन्ना खाता है, गन्ना भी मीठा है, तो वो कहता है कि मीठा खाने का मन है तो गन्ना खा लो, लेकिन गधा गन्ने खाने को भी मना कर देता है। गिलहरी ने कहा, आम खा लो। गधे ने मना कर दिया। फिर गिलहरी आती है आम लेकर, गिलहरी क्योंकि पेड़ों पर रहती है तो वहाँ से आम लाती है और कहती है आम ये लो, ये भी मीठा है, तुम इसे खा लो। लेकिन गधा आम को भी मना कर देता है। बिल्ली बोली, अच्छा ये लोमड़ी नहीं है, ये बिल्ली है, ये है बिल्ली, ठीक है। तो बिल्ली ने कहा, बिल्ली बोली, हलवाई की दुकान पर चलो।
गधे को यह बात पसंद आ गई। अब बिल्ली कहती है कि चलो हम सब हलवाई की दुकान पर चलते हैं। हलवाई कौन होता है? जो मिठाई बनाता है। मिठाई बनाने वाले को बोलते हैं हलवाई। तो गधे को ये बात बहुत पसंद आ गई, उसे ये बात अच्छी लगी, क्योंकि हलवाई की दुकान पर जाएंगे तो वहाँ पर क्या मिलेंगी? मिठाइयाँ मिलेंगी। और गधे का मिठाई खाने का ही तो मन था। तो देखो सब आ जाते हैं। ये हाथी है, हाथी के ऊपर बैठकर आती है गिलहरी। ये है भालू, भालू के ऊपर आता है खरगोश, चीता चल के आता है और साथ में है बिल्ली और गधा। और ये है हलवाई जिसकी दुकान पर बहुत सी मिठाइयाँ रखी है। तब सब साथ साथ मिठाई खाने के लिए चल पड़े और फिर सब साथ साथ मिलकर कहाँ चल दिए? मिठाई खाने के लिए चल दिए। सब दोस्त आ गए हैं मिठाई की दुकान पर। इसी के साथ पाठ खत्म होता है। अब हम आते हैं प्रश्नों पर। किसे खाने में क्या पसंद है? रेखा खींचकर मिलाइए। तो किसे क्या पसंद है? भालू को पसंद है शहद, खरगोश को पसंद है गाजर, हाथी को पसंद है गन्ना और गिलहरी को पसंद है आम। इन्हें आपको मिलाना है। आगे है, नीचे दी गई वस्तुओं को पहचान कर उनके नाम बताइए और पढ़ने का प्रयास कीजिए। नीचे जो चीज़ें हैं उन्हें देखना है, उनके नाम बताने हैं और पढ़ने हैं। ये है गधा, मिठाई, हाथी। इस कहानी में कौन-कौन से जानवर है? किन्हीं तीन जानवरों के नाम लिखिए। तो कहानी में सबसे पहले तो गधा ही है, गधा है, हाथी है, भालू है, खरगोश भी है। आपको लेकिन तीन ही लिखने हैं, गधा, हाथी, भालू। आगे है सही या गलत, वाक्यों के सामने सही का निशान लगाकर बताइए। गधे ने बिल्ली की बात मान ली, तो बिल्कुल सही है। बिल्ली ने कहा था हलवाई के पास चलते हैं और गधे को वो बात पसंद आई, उसने मान ली, सब हलवाई के पास चले गए। खरगोश ने आम खाने को कहा, बिल्कुल नहीं, खरगोश ने गाजर खाने को कहा था, आम खाने को कहा था गिलहरी ने, तो ये है गलत। हाथी ने कुछ नहीं कहा, ये भी गलत है, हाथी ने गन्ना खाने को कहा था, गलत। सभी ने गधे की सहायता करने का प्रयत्न किया, सबने प्रयत्न मतलब कोशिश करना, तो सबने कोशिश की गधे की सहायता करने की, बिल्कुल सही है।
जो भालू था उसको क्योंकि शहद पसंद है, वो शहद लेकर आया, खरगोश गाजर लेकर आया, हाथी गन्ना लेकर आया, चीटा गुड़ लेकर आया। तो सबने मदद करने की कोशिश की, किसकी? गधे की। आगे है, शब्दों का खेल। नीचे दी गई कविताओं को पढ़िए। ईख खेत में बोली, अपने पास वाली ईख से मेरे ऊपर क्यों गिरती हो? खड़ी रहो ना ठीक से। देखो ये दो ईख हैं। ये ईख दूसरी वाले को कहती है कि तुम मेरे ऊपर क्यों गिरती हो? ठीक से खड़ी रहो। इमली की डाल पर बैठी थी चिड़िया, खा रही थी इमली, देख रही थी मुनिया। इमली की डाल पर चिड़िया बैठी हुई थी, जो इमली खा रही थी, ये है इमली, और उन्हें मुनिया देख रही थी। आप थोड़ा जल्दी पढ़ेंगे इसको। ईख खेत में बोली, अपने पास वाली ईख से मेरे ऊपर क्यों गिरती हो? खड़ी रहो ना ठीक से। इमली की डाल पर बैठी थी चिड़िया, खा रही थी इमली, देख रही थी मुनिया। आगे आते हैं। अपने घर के आसपास अपने परिवार के लोगों के साथ घूमिए। छोटे छोटे कीड़ों, मकोड़ों, जानवरों को देखिए। वे क्या करते हैं, क्या खाते हैं, कितने अलग अलग रंग के हैं आदि विशेषताओं पर ध्यान दीजिए। आप अपने आसपास घूमेंगे और छोटे छोटे जो कीड़े होते हैं उनको देखेंगे, वो क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, उनका क्या रंग है। घर आकर इनके चित्र बनाइए और कुछ शब्द भी लिखना चाहें तो अवश्य लिखिए। अगले दिन कक्षा में सभी के साथ साझा कीजिए। तो किन किन कीड़ों को आपने देखा वो फिर आप क्लास में बताएंगे। तो ये कुछ कीड़े हो सकते हैं, इनमें से कुछ आपको आपके घर के आसपास ज़रूर दिख जाएंगे। तो वो क्या कर रहे हैं, कैसे उनका रंग अलग अलग है। जैसे ये लेडी बग है, रेड बग, रेड कलर का है, ब्लैक कलर के स्पॉट्स हैं, बिंदी है इसके ऊपर। फिर तितली आपने देखी होगी, बहुत रंग बिरंगी होती है। ये ग्रास हॉपर है, टिड्डा है, हरे रंग का होता है। तो इस तरीके से उन सबको आप देखेंगे और घर आकर उनका चित्र भी बनाएंगे। इसी के साथ पाठ आपका ख़त्म होता है। उम्मीद है अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching.